प्रिस्त मलाइक बिनाने के लिए पहले दूद को पकने के लिए रखते हैं एक लिटर दूद रबड़ी बिनाने के लिए मैं इस्तेमाल करी हूं खोले बरतन में और इसको दीमी आंच में पकने के लिए रख देंगे और साथ ही वक्वे वक्वे से इसमें चमच हिलाते रहें जब तक दूद गाड़ा ना हो जाए दूद आडी मिदार में रह चुक है और इसमें मैंने एक पिंच बाइड के लाइची का पॉडर इस्तमाल किया है हरी लाइची का पॉडर और इसमें चार टेबल स्पून मैं चीनी इस्तमाल कर रही हूँ आप अगर ज़ादा इस्तमाल करने चाहे तो मजीद चीनी इस्तमाल कर सकते है रवड़ी तैयार है अभी इसको रख देंगे एक साइड पे टेंड आउने के लिए और अभी रेस्पिन लाइक की तरफ चलते है एक कप मैंने पनीर लिया है या फिर चैना भी इसको का जाता है और इसकी रेसिपी मेरे चैडल पर मौझूद है इसके साथ एक कप चीनी और तीन हरी लाइची इस्तमाल कर दियो चार कप पाणी के साथ इसका सीरप बनाएंगे इसके इलावा एक चाय का चमचीनी और एक चाय का चमच मैंने मैदा लिया है इन दोनों को मिक्स करने के बाद अभी पनीर इसमें शामिल कर देंगे और उसको गूंद लेंगे अच्छे से यह जान कर लेंगे बिलकुल यह आटी की तरह इसको गूंदना कोई पानी इसमें इस तबाली करना सिफ जो पनीर का अपना मैस्चर था उसके साथ गूंदना है यह बहुत अच्छे से गूंद गया अभी और अभी इसके चोटे से पेड़े हैं कोई भी शेप आप रसमलाई को देना चाहिए दे सकते हैं मैं ओवल शेप इसके लिए बना के लिए एक कप चीनी में चार कप पानी इस्तमाल किया अभी शेप पकने के लिए रख देंगे जैसे ही बबल आना शेरो हो तो बिल्कुल गाड़ा सीरप नहीं बनाना बस जैसे शुगर मिक्स और पानी उबलना शेरो हो तो रसमलाई शामिल कर देंगे और इसको धांब के पकने देंगे 15-20 मिनिट तक इसके बाद इसकी जो साइज है वो डबल हो जाएगा बीस मिनिट के बाद रसमलाई फूल चुकी है और अपनी साइज में डबल हो चुकी है अभी इसको जो रबडी थियार की थी वो शामिल कर देंगे इसमें रबडी थोड़ी जादा गाड़ी होती है मैंने रसमलाई के लिए थोड़ा लिकुर्ड रखा है यानि के इसको ज्यादा गाड़ा नहीं किया है आप चाहे तो कर सकते हैं गार्निशिंग आप किसी भी चीज से कर सकते हैं बदाम पिस्ता यह कुछ भी मैं इसमें के दो ड् ज्वड़ा के लिए ओिस्ता बदाँ के लिए 45 मैं और हैं अगर फिस्ता यह को जो बदामि बदो ची मैं